हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आप सभी का अमारे चैनल पीके मंत्रा इंग्लिश क्लासेज पर मैं हूँ प्राभात कुमार सिंग और आज इस वीडियो में हम जानेंगे कोस्टन आंसर एक पोएम का जिसका नाम है इन दे बाज आर्स अफ हाइदराबाद जिसकी पोएट है सरो सरोजिनी नाइडू फ्रेंड्स यह तो पोएम का कोई क्लास नहीं होता बट आज मैं चुकी कोस्टन आंसर इसके एक्स्प्लेइन कर रहा हूं इसलिए भी त्रिप्रेंस टू गुलमहर रीडर पार्ट एट करने जा रहा हूं जिसे औरियंट ब्लैक स्वान पॉब्लिकेश स्वान इनो पत्लिए यहां पुरी तरी के से जान सकते है हिंदे? इस प्रेंस टो वीडियो बना एक तो ईक वैसे भी बनाया जो भी हार बोड में च्कास 11 नहीं करें घ抗 लिए आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज आपको आसानी से मिल सके तो चलिए चलते हैं अपने स्क्रीन पर चलिए दो फ्रेंड यह रहा आपके स्क्रीन पर यह पोएम वन है गुलमोहरीडर पार्टेट का तो इसका यह चैप्टर इन द पोएम इन द बाज आर्स फाइद प्रकार के लोगों से वह बाजार में को देखती है और बात करती है यह तो चार पांच नेम हो गए फू एल्स डू दे इंक्लूड लुक त्रू द पॉम एंड फाइड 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 इनके अलावा कौन से फाइड है उनके नाम बताने है तो आप इस तरह स्यां दर इस द्रीकर वो हा लगिया पर यह एंडwieं स्पेल्स मिस्टेख और गोंड स्मीट्स रहाँ वाली मालन आप तुकि कह सकते हैं चलिए कोस्टन नमबर सेकेंड है वाट डूवेंडर ми कि वेंडर तोल रहे है वाट डूद डिह फिरो मे conse क्या 12 कर रही है fixes पिशना एनापिशना ग्राइंडर से बनाया हुद एकसे सबीक्सिव बोर्ड गेंट कोन बेच रहा है वाट इंडिकेट यह एक्सपेंसिव तो आंसर में होगा सफरन लेंटिन और आप जानते होंगे के सरोता है लेंटिन मसूर की दाल और राइस यह सब बेच रहा है कौन तो यह वेंडर को सन में जो वेंडर पूछा था फिर पूछा हुआ सब्सक्राइब तो मेंडर ग्राइंड यानि मेंडर जो है वो पीशती है सेंडल वूड यानि चंदन उसके बाद हेना यानि कि जिसको मेहंदी हम लोग कहते हैं राइस इंसों को पीश रही है फिर अगले में था कि भाई यह जो है हूं सेल्स एक्सपेंसिव बोर्ड गेम्स तो यह पेडलर्स यह महंगे गेम्स बेच रहे हैं अचा कैसे हम कह सकते हैं वाट इंडिकेट देयर एक्सपेंसिव तो इसमें चलिये उसके बाद है हमारा को सन नमबर त्री और वो कहता हूं मेक्स ओरनमेंस कौन जो है वो गहने बना रहा है नोट यह बना रहा है नोट य human minks नकेबल मनुश्यों के लिए but for their pets बलकि मनुश्यों के pets के लिए भी पालतू पश्वों के लिए भी what ornaments and for what pets तो कौन से ornaments और किन pets के लिए चले तो answer में है बनाने का natural सी काम है गोल्ड स्मित यानि सुनारी करेंगे make ornaments for humans and pets यह दोनों के लिए दोनों के लिए वही बनाएंगे हां बट यह कि कौन से pets हैं और क्या बना रहें तो they make bills जो कौम में दिया हुआ है वे bills बनाते हैं for the feet of the blue pigeon ना नीले पीजन के लिए जो है वो bills बना रहे हैं उसके पैरों में पहनने के लिए चलिए question number four what do magicians announce themselves है na magicians अपने आपको क्या announce करते है what do they claim for the things they sell वो आकिर क्या claim करते हैं वो क्या बेच रहे हैं तो इसका हो जाए answer the magician announce themselves with chants है न वो अपने आपको किस चीजों से तो mantrों से करते हैं chants means they sell spells that will वे ऐसे mantr बेच रहे है spells means kya spelling यानि कि mantra that will last for eons to come है न उससे divine power आएगा जैनि जादू आएगा जिसे की जादू कर पाएगा हलांकि वो divine power जो भी हो तो हाथ की चाला की होती है आप सब भी जानते होंगे कई बार आप मेले वोगरा में जाते होंगे तो यह दिखाया जाता है चलिए अगला question number five आपको है और वो कहता हूँ waves waves माने बुनना things for young people about to get married वो युवा लोगों के लिए जिनकी होने वाली है उनके लिए and for the people about to die तो जो डाई होने वाला उनको कौन बुनता है क्या बुनता है याद होगा आपको वह माला है तो वह शादियों के लिए भी और मृत्यू के लिए भी तो आंसर में कहता है the flower girls waves यानि की मालन जो है फूलो वाली लड़की जो है वो तिंक्स मनाती है बहुत फॉर्ट यंग पीपल जुवा लोगों के लिए जिनकी शादियों होने वाली about to marry it and for the people about to die जो मर दें वाली है सब के लिए चलिए sixth question है do you think this bazaar is for people who want to buy things क्या ये बाजार जो है वो उन लोगों के लिए जो चीजे खईते हैं for their daily needs जो अपने daily needs की रोजाना की जिवरत की सामान जैसे डाल साग सबजी है उनके लिए और for the people to shop for luxuries या फिर उनके लिए जो एशोवाराम luxuries means एशोवाराम के सामान करते what makes you say so और क्या कारण है आप जो भी इसमें से कहना चाते answer वो ऐसा क्यों तो इसका answer होगा the bazaar is for both type of people people can think मतलब दोनों दोनों प्रकार के लोगों के लिए जो जो luxuries खढ़ना चाते है जो daily needs खढ़ना चाते है people can buy everyday necessities जो रोज की आवश्कता है लाइक जैसे spices मसाले मसूर की दाल है और महेंगे आइटम्स भी खड़ सकते हैं कैसे जैसे पर दिया हुआ है यह सब भी कर सकते हैं यह समझना जरूरी होता है बाकी जो है वह बड़े हो जाएंगे इसलिए बाकी का मैं आंसर यहां पर देता हूं यह सेकेंड वाला आपका है अप्रिसीटिंग दा पॉम और इसमें यह जो कोस्टन यह हुआ है नाउं मेक सिमिलर च्वाइस फॉर दिस तो उसके आंसर दिये हुए हैं वन के टू के सी थी के एफ फॉर का भी और फाइव का सी यह सब आंसर आप अपने बुक में से मिला ले इस को या इस वीडियो को प पाया तो आपको यह मिल जाएगा लाइक किया वीडियो जो है वह आपको यूट्यूब के जो राइट साइड में यूट्यूब जब आप खोलेंगे तो राइट साइड में जो सब से नीचे होगा राइट डाउन साइड में उसमें आप जाएंगे क्लिक करेंगे तो लाइ जाए फोर और शिक्स में यहां इस प्रकार इसले टैंक लेट यह सब आप देख लेना करके बताएं लाइक करना तो बिल्कुल ना भूले जिससे कि हमारा इंकरिजमेंट होता रहे है और एक बात और कि यह इसका पिछला चैप्टर जो था एन बेक सकेक उसका कोशनांसर मैंने डाल दिया है और अभी रेगुलर बाकी चैप्टर के भी आपको कोशनांसर चाहेंग थाइक फर वाचिंग वाचिंग अवा नासे देग कर देगे।